तो दिवाली की छुट्टियाँ ख़त्म हो चुकी है, RAILWAY का सारा ऑफिस खुल चुका है और काम ज़ोरों से चालू हो गया है। तो आपका group d का रिज़ल्ट कब तक आ सकता है, रिज़ल्ट के लिए आप कितना तैयार हैं इसके बारे में बात करेंगे। साथ ही रिवाइज आंसर की कब तक आएगा, पीईटी कब से शुरू होगा, वेटिंग लिस्ट के बारे में क्या नया जानकारी है और रिज़ल्ट पंद्रह नवंबर तक आएगा, इसकी क्या जानकारी, इन सब के बारे में बात करेंगे। तो मैं सत्यपुरी आप सभी का स्वागत करता हूँ Puri Pathsala channel पे। तो सबसे पहला जो प्रश्न है कि रिवाइज आंसर की कब आएगा, उसके बाद जाते हैं रिजल्ट पे। तो देखिए RAILWAY का आप देखिएगा कि रिवाइज आंसर की तो नहीं आएगा, और ये अगर आएगा भी तो रिजल्ट के साथ आएगा, क्योंकि आपने एनटीपीसी एग्जाम में भी देखा था कि क्या हुआ था कि आंसर राइज करने का ऑप्शन आया था और ऑप्शन क्लोज करने के डेट के बाद जो है ये मुश्किल से 20 से 25 दिन का समय लेते हैं और उसके बाद जो है आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाता है। और जो ऐसा विंडो जहां आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देना है, डेट ऑफ बर्थ देना है, उसके बाद कैप्चा डालने के बाद आपको वहाँ पे रिजल्ट का ऑप्शन शो करेगा और वहीं पे आपका ये दिखाएगा कि आप सेलेक्टेड हैं कि नहीं, सेलेक्टेड फॉर पीईटी, और उसी के नीचे आपका रिवाइज आंसर की भी रहेगा जहाँ के जरिए आप अपना मार्क्स भी देख पाइएगा। और यहाँ पे जो आपका सेलेक्टेड फॉर पीईटी के लिए लिखा रहेगा, यहीं पे आपको जो है अपना नॉर्मलाइज मार्क्स बोल लीजिए, चाहे परसेंटाइल बेस्ड मार्क्स बोल लीजिए, क्योंकि परसेंटाइल में तो इस बार अच्छा खासा बढ़ने वाला है, वो आपको दिखने मिल जाएगा। अब मार्क्स की बात करें तो बोला जाएगा मार्क्स तो नहीं बढ़ेगा, लेकिन परसेंटाइल में बढ़ेगा। कैसे बढ़ेगा? क्योंकि आपने रैंक आईक्यू पे देखा होगा कि जिनका साठ है उनका नब्बे हो जाएगा, जिनका पचास है उनका एट्टी फाइव प्लस आराम से हो जाएगा। और रैंक आईक्यू में एक प्रॉब्लम ये भी है कि उसमें जो है कोई भी कैटेगरी वाइज नहीं दिखाया जा रहा, उसमें सबको एक ही मान लिया गया है, अनरिजर्व कैटेगरी का अनरिजर्व में ही सबका दिखाया जा रहा है। तो अगर आपका नब्बे है या पचासी है या सत्तर है तो उस पर भी आप सेलेक्टेड हो जाइए। कैसे, इसके बारे में अगले वीडियो में बात करूँगा। फिलहाल इसके बारे में बात करते हैं कि पीईटी कब से शुरू होगा। तो पीईटी की बात करें तो जैसे ही आपका आंसर की आएगा उसके बाद मुश्किल से बीस से पच्चीस दिन, एक महीना भी नहीं समय मिलेगा आपको और पीईटी शुरू हो जाएगा। मतलब मान के चलिए अगर आपका पंद्रह से बीस नंबर तक आपको रिजल्ट मिलने के बहुत ज़्यादा चांसेस है, पंद्रह नंबर से लेकर बीस नंबर तक, क्योंकि उन्नीस तारीख तक उधर था, ख़त्म हो गया है, और पंद्रह नंबर तक देख लें तो पच्चीस दिन लगभग इधर हो जा रहा है। तो बीस नंबर तक आपका हर हालत में रिजल्ट आ जाना चाहिए अगर RAILWAY अपना पुराना नियम से चलता है। तो बीस नंबर तक अगर आपको रिजल्ट मिल जाता है तो उसके बाद जो है आपको ये दिसंबर में पाँच से दस तारीख तक आपका पीईटी का डेट दे देगा, क्योंकि फिर और पंद्रह से बीस दिन का समय लगेगा। तो पंद्रह तारीख तक आपका दिसंबर में हर हालत में होना चाहिए, क्योंकि उनको चार हज़ार कैंडिडेट पर डे का करवाना है और इतने सारे आरआरबी हैं। और उसके बाद फिर आपका डीवी और मेडिकल भी होना होगा, और कम स्टूडेंट नहीं, एनटीपीसी में भी आप देख रहे हैं कितना ज़्यादा समय लग जा रहा है। तो RAILWAY में तो स्टूडेंट और भी ज़्यादा हैं तो समय लगेगा ज़्यादा, इसलिए डीवी और मेडिकल भी करवाना है। तो और फिर नया वैकेंसी भी तो देना है, और RAILWAY ने सर्कुलर जारी भी कर दिया है कि वो जल्द से जल्द group d का वैकेंसी क्लियर करवाएंगे। तो आप ये मान के चलिए कि हर हालत में आपका पंद्रह नवंबर तक रिजल्ट आएगा। पीईटी जो है आपका ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह से बीस दिसंबर तक में शुरू हो जाना चाहिए। और वेटिंग लिस्ट का क्या होगा, तो वेटिंग लिस्ट के बारे में RAILWAY ने अभी आपने देखा होगा कि जो एनटीपीसी है उसका लेवल सिक्स में जैसा बोला जा रहा था, RAILWAY का अधिकारी बोले थे कोई फेल नहीं करेगा, लेकिन बहुत सारे फेल किए हैं, बहुत सारे एबसेंट हुए। तो उसमें क्या हुआ कि सेकंड डीवी लिस्ट निकाला गया। तो इसमें भी वही होगा, सेकंड डीवी लिस्ट निकाला जाएगा, पैनल निकाला जाएगा। हालांकि बाद में जो कैंडिडेट छोड़ेंगे तो वो सीट वैकेंट हो जाएगी, इसके बारे में RAILWAY ने अभी तक कुछ भी नहीं बोला है।
लेकिन अभी जो खाली रह गया सीट तो उसके लिए सेकंड डीवी लिस्ट निकाला जाएगा और उसी को आप वेटिंग लिस्ट मान के चल सकते हैं। लेकिन उतना ही स्टूडेंट को बुलाया जाएगा जितना कि सीट खाली है। एक्स्ट्रा कैंडिडेट को वेटिंग लिस्ट में भी नहीं बुलाया जाएगा, यानी कि सेकंड डीवी लिस्ट जो निकलेगी उसमें भी एक्स्ट्रा कैंडिडेट को नहीं बुलाया जाएगा। जितना सीट है उतना ही कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। हालांकि ये तरीका बहुत ज़्यादा लंबा खींचेगा, क्योंकि फिर मान लीजिए सेकंड डीवी लिस्ट में भी कैंडिडेट फेल होते हैं तो फिर उसके लिए फिर थर्ड वेटिंग थर्ड लिस्ट निकाला जाएगा, फिर फोर्थ लिस्ट भी निकालने की नौबत आ सकती है। अभी अभी बारह ग्यारह तेरह पैनल निकल रहा है, जबकि साठ हज़ार वैकेंसी थी दो हज़ार अठारह वाले में, लेकिन तेरह तेरह तक पैनल निकल चुका है। तो इस बार तो और भी ज़्यादा निकलने की संभावना है। तो इसमें ना आपका नुकसान होगा ना RAILWAY का नुकसान होगा, होगा यही कि समय का नुकसान होगा, छात्रों को बहुत ज़्यादा इंतजार करना पड़ेगा। हालांकि नौकरी हो जाएगा, ऐसा नहीं है कि कोई सीट खाली रहेगा, लेकिन वही है छात्रों का समय का इंतजार बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा, ये एक नुकसान की बात है। और बाद में जो छात्र छोड़ेंगे तो वो सीट तो खाली होगा ही। तो ये रहा पीईटी के बारे में। और आपको रिजल्ट के लिए तैयार है कि नहीं आप, तो तैयारी अभी से शुरू कर दीजिए, क्योंकि पीईटी में बीस से पच्चीस दिन का समय मिलेगा, एक महीने का भी समय नहीं मिला था, क्योंकि दो हज़ार अट्ठारह में भी यही हुआ था, एक महीने का भी समय नहीं मिला था। तो अभी से आप पीईटी की तैयारी नहीं कर रहे हैं तो शुरू कर दीजिए और रिजल्ट के लिए खुद को तैयार करके रखिए। और आपका जो रिजल्ट का कटऑफ है उसके बारे में लगातार आप लोग पूछते जा रहे हैं कि जैसे आपका रैंक आईक्यू में रैंक दिखा रहा है छः सौ, ठीक है, रैंक छः सौ दिखा रहा है और आपका जोन में मान लीजिए सीट है पाँच सौ या छः सौ पचास सीट है, तो आपका रैंक दिखा रहा है छः सौ और छः सौ पचास या पाँच सौ पचास सीट है, तो क्या आपका नहीं होगा? ऐसा बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं। तो इसके ऊपर क्या होगा नहीं होगा और कैसे आपको रैंक देखना है, इसके लिए सेकंड वीडियो में बनाएंगे, इसके बाद जो वीडियो लाएंगे तो उसके लिए चैनल को subscribe करके हमारे साथ जुड़ जाइएगा। और Telegram group में भी अगर नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइएगा, उसमें लगातार अपडेट आते रहता है, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दूंगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, आप सबका दिन शुभ हो।